दिल्ली पॉब्लिक सीने सिकेंडरी बोर्डिंग स्कूल पालंपुर सुबे होते ही चौक चौराहों पर नजर आते हैं स्थानिय किसानों ने पालंपुर विधानसभा क्षितर की पंचायत कुडन में बन रहे गौसादन में इन मुवेशियों को भेजने की मांग की है ताकि किसानों की फसले सुरक्षित रह सकें तथा इन बे सहारा पश्यों को भी स्थाई ठिकाना मिल सकें दिवे हिमाचल टीवी के लिए गुपालपुर से संजय सोनी की रिपोर्ट दिल्ली पबलिक सीनियर सिकेंडरी बोर्डिंग स्कूल पालंपुर बच्चों के लिए बंपर ओफर की तहट एक सुनहरा अफसर लेकर आया है इस संस्थान में नर्सरी से जमा दो तक की कक्षाओं के लिए एडमिशन शुरू हो गई है लिमिटेट सीट्स रखी गई है दिल्ली पबलिक स्कूल पालंपुर ने हिमाशल में बच्चों को अच्छे शिक्षा देने के लिए कड़ा प्रण लिया है हर बच्चे में कुछ खासियत है और काबिलियत होती है इसी के तहट बच्चों की पढ़ाई स्कूल में करवाई जाती है दिल्ली पबलिक सीनर सिकेंडरी बोर्डिंग स्कूल में अडमिशन चार्जर्स आनुल चार्जर्स नहीं लिया जाते है जबकि BPL स्टूडन्स के लिए 50 प्रतिशत का डिसकाउंट दिया जाता है इसी तरह अनात्व शहीदों के बच्चों को स्कूल में शिक्षा मुफ्त दी जाती है इस बोर्डिंग स्कूल में रहने वाले बच्चों से मात्र साल के डेड़ लाक रुपे वसूल किया जाएंगे जसमें ट्यूशन फीस सहे तत रहना वक खाना भी शामिल होगा बोर्डिंग स्कूल में बच्चों को NDA की ट्रेनिंग भी दी जाती है इसके अतरेक्त सेना में कारेरत अभिभावकों के बच्चों को 10% की छूटती जाएगी